नमस्कार मित्रों, जै मातादी, मातारानी की किर्पा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं मत्रों मनुस्य के जीवन में ग्रोहों के बदलने के अनुसार मनुस्य का जीवन, मनुस्य का सुक, मनुस्य का दुख, मनुस्य के साररी कश्टों सथा, मनुस्य के मांसिक और सुक सान्ति के प्राप्ति ग्रोहों के अनुसार ही होती है ऐसे में भगवान की गृपा मनुस्य के जीवन में प्राप्त करना बहुत अच्छा होता है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय बच्छों, आपके ग्रहों के इस्तितिया कैसी है? आपका समय, दिन्चरिया और आपका स्वास्त कैसा है? धन की इस्तितिया कैसी रहेंगी? बैपार की इस्तितिया कैसी रहेंगी? बैपार, व्यवसाय, करियर और लवलाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली हैं? भगवान स्रीहरी विष्णुजी की पूजा उपासने किस प्रकार से करके धन दौलत की प्राप्ति कर सकते हैं, रुपय फैसे में प्रभुत्री कर सकते हैं, और आप अपने सभी दुस्मनों को प्राजित कर सकते हैं. धन की देवी माता लग्मी जी की पूजा उपासने करके, इस प्रकार से उनको प्रसन न करके, आप अपने घर धन की देवी माता लग्मी जी को बूला सकते हैं. मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विश्तार से वीडियो को आखरित दीखेगा, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें, ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से बिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें. तुमित्रों, ग्रुम के चाल ये इसारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाले समय मिस्रित परणाम दायक रहेगा, कई मामलों में आपको सफलता मिलेंगे, आपके मेहनत से कारिम सिद्धी के प्राप्ति होंगे, आपके सी धार्मिक क्यात्रा पर जाने की बात मना सकते हैं लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसो को लेकर जो भी तंगिया चल रही हैं, पैसो को लेकर जो भी आपकी अडचने आ रही हैं, उन सभी से आपको चुटकारा मिलने वाला है भगवान स्रीहरी विस्मुजी की क्रिपा से आपको एस्वरी की प्राप्ति होंगी, धन के छित्र में आपको सफलता मिलेंगी, परिवारवालों का, रिष्टेदारों का और सगे सबंदियों का आपको सहय यूग मिलने वाला है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप अगर संतान सुख से वंचित हैं, बहुत प्रियास करने के बाद भी अगर आपको संतान सुखो की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो वह अब प्राप्त होने का इसारा दिख रहा है इस समय सुरी के रासी प्रिवर्दन होने की बज़े से आपके कारिशित्र में मान संमान की प्राप्ति होंगी, घर वाले प्रिवार वाले और समाज वाले आपके इज़त करने वाले हैं, आपके मान शमान में इज़त में बढ़ुत्री होने वाली हैं, दोस्तों के साथ मु बजबूती के साथ आपका साथ देगा, भागे का साथ उने की बज़ा से कारिश्यत्र में बड़ी सफलता की प्राप्ती होंगी, बिजनस करने वालों को भी सफलता मिलेंगी, निजी जीवन में भी आपका इस चमय पारिवारिक तालमेल बनाने की जरुत रोहेंगी, आप और आपके सही होगी, दोनों आपका पूरा साथ देने वाले हैं, लेकिन निजी जीवन में आपका तनाव रह सकता है, लेकिन ये समय के साथ दूर होने वाला है, मित्रों, सावधान, आगे की बातें रहस्मरी रहेंगी, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और स समझना चाहिए इसलिए आगे की जानकारियों को आप पूरे ही कौर से सुनें चंद्रमा रासी से दूसरे भाव में और आपकी रासी में राहो के उपसे दी आज आपका मान सम्मान दिलवाने बाला है और ये आपके लिए तथा आपके परिवाज के लिए सुब फलतायक रहे आपके मान सम्मन में पर्तिष्टा में वर्दी होंगी मित्रों अगर आप बेरोजगार ही वक हैं कई सालों से कई महीनों से कई दिनों से आप रोजगार की दलास कर रहे हैं या फिर आप अपने स्वेंग का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं तो मित्रों रोजगार की आपको किये गये प्रियाच उसारे के सारे फल आज आपको देने वाले हैं कारषित्र में भी आपको अच्छा खासा परिnaम की प्राब्ति होंगी आपकी सी जौब या इंटर्व्यू को दिये हैं तो भी आज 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 mental की प्राब्ति करवा सकते हैं आज दिन्द competent कुम्बरासी वालों रुके विकाम भी आज आपके पूरे हो सकते हैं जिससे की आपको खुश्या मिलेंगे परिवार के बुद्रुगों के साथ आसरवाद लेकर कारे को करने का पूरा करें आपके सभी रुके पढ़े कारे की पूरे होंगे अगर आप आज घर से बाहर जा रहे हैं अगर आप घर से बाहर किसी भी काम को करने के लिए जा रहे हैं तो आज के दिन आप सभी देवी देवताओं को परणाम करके और अपने सारे पूरवजों को याद करके वो परणाम करके घर से बाहर निकलें आपके सारे कारे पूरे हो और आरही सारी के सारी बाधाएं आपके जीवन में दूर होने वाली हैं। देने बाला है। इसलिए अगर आप प्रोपर्टी डीलर हैं और कहीं निवेश करने का प्रणान बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह फ्लान को पूरा कर सकते हैं। की कुशिस न करें बेवज़ा किसी के साथ बगजग या वेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें। आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवज़ा आपके सत्रू पैदा होंगे। जिससे कि आपके तिताएं बढ़ेंगी इसलिए आपको सावधान रहने की जुरत होंगी। आज आपके माता की स्वास्त में परिभरतन हो सकता है। माता पिता के स्वास्त काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी विमारे से घ्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको चुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्त में फहरे से काफी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा आज आप पे सेहत काफी अच्छी रहेंगे आज लेकिन ही काम जरूर आपको करना होगा आज आप गो माता को हर अचारा और आप रोटी जरूर खिलाएं आपके सभी विगड़े कारे बनेंगे कारे शत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ती होंगी जीवनसाती के सहयोग से आप नई फ्रूपटी में निवेस कर सकते हैं आज रासी के स्वामी द्वादस भाव में रहेंगे जिसके कारण खर्चों में सीजी आएगी और मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है लेकिन ग्रहों के सुबस्य योग की वज़े से कारण आपका भागे भी आपको साथ देने वाला है और पिछले कई दिनों से जो काम रुक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे आज आपके प्राक्रम अबड़ोत्री होंगे कोट का चारी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी जिससे आपका मन काफी प्रसंद रहेगा मित्रों अगर आप किसी भी काम को लेकर कोट का चहरे में काफी लंबे समय से फसे हुए थे काफी लंबे समय से आप किसी योजना को बना कर कारे तो कर रहे थे लेकिन आपका किसी कारण से वो योजना सफलना हो रहा था तो उन सभी योजनाव को पूरा कर पाने में आज आपका पिजादा सफल रहोगे कारिशत्र को लेकर भी आपके मन में अलग-अलग प्रसन अलग-अलग सवाल उठते रहेंगे उन सभी कारे को पूरा कर सकोगे जो भी आज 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 आ आपके कारिशित्र में काफी लाव होनी वाला है। बैपार व्यवसाय और करियर को लिकर भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी। विवाहितों के लिए भी आज का दिन बहत्रिन प्रस्ताव मिलेंगे। और यह प्रस्ताव आपके जीवन में सकल और सूरत सावित होगा। प्रियास करें। दान देने से आपके सभस्त प्रकार के समस्याओं से आपको जुपकारा मिलेगा। और जिसे की आपका नाम बहती फैलने वाला है। नाम आपका गूंजने वाला है। और कारे को लेकर भी आपके सारे समन्दे भी काफे प्रसन्न होंगे। मित्रों आज आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी छटे भाव में सनी और वरस्पती के साथ होंगे। तथा चेंद्रमा एकादस सुभाव में रहेंगे। जिसकी वज़ा से आप कठिन प्रस्थितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे और विरोधियों का पसीना भी आप छुडवाने वाले हैं। आप बेहदी ताकत पर बेहदी होंसियार और बेहदी फुर्तिवाद तरीके सिकार्यों को अंजाम देने वाले हैं। आपका दिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा तादी अवस्ते लिखें। आपका दिन सुब हो मंगल कारी हो। जैमा विन दुवासने।